हाँ, कल हम लोगों ने भारत छोड़ो आंदोलन के विभिन्न पहलुओं पर बात किया और आज हम लोग कोई नया टॉपिक पढ़ेंगे जिसका नाम होगा आजाद हिंद फौज। देखिए, सुबाष चंद्र बोस के बारे में हम सब लोग बचपन से पढ़ते आए हैं, सब लोग जानते हैं कि सुबाषचंद्रबोस कौन थे, क्या किया। हम लोग थोड़ा सा उस नॉलेज में विशेष कुछ ऐड करेंगे कि सुबाषचंद्रबोस जी ने जो किया उसका प्रभाव क्या रहा, उनके कार्यों का मूल्यांकन करेंगे। साथ ही भारत की आज़ादी की लड़ाई में सुबाषचंद्रबोस और उनकी जो संस्था आजाद हिंद फौज थी उनका क्या योगदान रहा। बहुत सारे लोगों का मानना है कि आजाद हिंद फौज सबसे बड़ा कारण था आज़ादी पाने का, कुछ लोगों का ये मानना है, उसका भी मूल्यांकन करेंगे हम। सुबाषचंद्रबोस के बारे में हम लोग पहले जान लेते हैं। जैसे कि आप बोर्ड पे देख रहे हैं कि इनके जीवन के बारे में, कलम कहाँ है? सुबाषचंद्रबोस के जीवन के परिचय के बारे में कि सुबाषचंद्रबोस का जन्म 23 जनवरी सन अठारह ईस्वी में उड़ीसा के कटक नामक स्थान पर हुआ। लेकिन ये थे नहीं, उड़ीसा के नहीं थे, ये थे मूलतः बंगाली। और इनके पिता का नाम जानकीनाथ बोस और माँ का नाम प्रभावती दास था, दत्त था, बोस था। जानकीनाथ बोस कटक शहर में बहुत बड़े वकील थे और बहुत संपन्न परिवार से ये बिलोंग करते थे। कौन? सुबाषचंद्रबोस। प्रभावती और जानकीनाथ बोस की कुल मिलाकर चौदह संतानें थी। ये नौवें नंबर पे थे, है ना, जिनमें छह बेटियाँ और आठ बेटे थे। सुभाष इनकी नौवीं संतान और पांचवें बेटे थे। सुबाषचंद्रबोस की अपनी शुरुआती स्कूली शिक्षा के बाद उन्होंने रेवनेशॉ कॉलेजिएट स्कूल में दाखिला लिया। उसके बाद उन्होंने प्रेसिडेंसी कॉलेज कोलकाता में प्रवेश लिया। सुभाष चंद्र बोस को उनकी उग्र राष्ट्रवादी गतिविधियों के कारण उन्हें कॉलेज से निकाल दिया गया। जब वो बहस कर लिए थे एक टीचर से, टीचर जो भारत के विरुद्ध बात कर रहा था, उससे बहस कर लिए, कैसे तुम बोल सकते हो? तो क्रांतिकारी विचारधारा से पहले से ओतप्रोत थे ये, है ना? उसके बाद कॉलेज से निकाला गया, कोई फर्क नहीं पड़ा क्योंकि इसके बाद ये इंजीनियरिंग की पढ़ाई के लिए कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय चले गए। कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय के बाद बोस ने 1919 में भारतीय सिविल सेवा परीक्षा की तैयारी करने के लिए लंदन चले गए और वहां उनका चयन भी हो गया। लेकिन इनका मन कहाँ लगने वाला था? मन तो लगने वाला नहीं था, तो उससे भी इस्तीफा दे देंगे। और विवेकानंद की शिक्षाओं से अत्यधिक प्रभावित होकर सुभाष चंद्र बोस नहीं, उससे पहले एक लाइन है कि बोस ने सिविल सेवा परीक्षा से त्यागपत्र दे दिया क्योंकि उनका मानना था कि वह अंग्रेजों के साथ कार्य नहीं कर सकते। स्वाभाविक बात है, कैसे करेंगे? जब विचारधारा आपका उसके खिलाफ हो, क्रांतिकारी हो, तो अंग्रेजों के साथ काम करना तो बहुत मुश्किल है। विवेकानंद की शिक्षाओं से अत्यधिक प्रभावित थे। विवेकानंद इनके आध्यात्मिक गुरु भी थे, है ना? और इनके राजनीतिक गुरु होंगे कौन? सी आर दास, चितरंजन दास, है ना, जो मोतीलाल नेहरू के मिल साथ मिलकर स्वराज पार्टी, हाँ, 1923 में। चितरंजन दास बोस, हाँ, यहाँ लिखा ही हुआ है कि चितरंजन दास इनके राजनीतिक गुरु थे। वर्ष 1921 में बोस ने चितरंजन दास की स्वराज पार्टी द्वारा प्रकाशित समाचार पत्र फॉरवर्ड का के संपादन का कार्यभार संभाला। यह भी एक क्वेश्चन बनता है। देखिए, सुभाष चंद्र बोस ने जब 1921 में इस्तीफा देने के बाद जब आए तो उस समय 1921 में एक तरफ असहयोग आंदोलन चल रहा था और दूसरी तरफ चितरंजन दास का ये जो पत्रिका है इसके बारे में पूछता है प्रारंभिक परीक्षाओं में, और याद करने के लिए भी जरूरी है मुख्य परीक्षा के लिए, कि फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किया है सुभाष चंद्र बोस ने 1939 में, लेकिन फॉरवर्ड नामक जो पत्रिका है उसका संचालन करते थे कौन? उसके संपादक के रूप में ये जुड़े, जुड़े तो लिखे, लिखे तो जेल हो गया छह महीने का, है ना। गांधी जी ने जब 1922 में चौरी चौरा कांड के बाद असहयोग आंदोलन वापस लिया तो इन्होंने बड़ा दुख प्रकट किया। किस इन्होंने? सुभाष चंद्र बोस। बोले कि ये एक विपत्ति का समय है, घनघोर विपत्ति है। जब सविनय अवज्ञा आंदोलन वापस लिया तब इन्होंने कहा कि ये तो असफलता को स्वीकार करने जैसा है।
ध्यान से सुनिए, दो स्टेटमेंट गांधी जी के खिलाफ। पहला, असहयोग आंदोलन के प्रारंभ में ये उससे जुड़े हुए थे, लेकिन जब गांधी जी ने इस ये आंदोलन वापस लिया, 5 फरवरी 1922 को चौरी चौरा की घटना हुई और 12 फरवरी 1922 को गांधी जी ने चौरी चौरा के बाद असहयोग आंदोलन वापस ले लिया। इस घटना से दुखी होकर सुबाष चंद्र बोस ने कहा कि ये देश की और राजनीतिक विपत्ति की स्थिति है। लेकिन उसके बाद जब सविनय अवज्ञा आंदोलन चला, ये उसमें भी जुड़े और सविनय अवज्ञा आंदोलन को जब गांधी जी ने 1934 में वापस लिया तो उसके बारे में इन्होंने दूसरा स्टेटमेंट दिया, क्या कि ये तो असफलता को स्वीकार करने जैसा है। असफलता को स्वीकार करने का मतलब क्या है यहाँ? कि आप इतने दिन तक इतने बड़े आंदोलन को चलाए और बिना किसी ठोस परिणाम के उसको बंद कर रहे हैं, है ना। खैर, तो संपादन किए किस पत्रिका का? फॉरवर्ड पत्रिका का। और फॉरवर्ड पत्रिका के संपादन से लंबे समय तक जुड़े रहे। उन्नीस सौ, उन्नीस सौ सत्ताईस में सुबाष चंद्र बोस को 1927 में बेसिकली कांग्रेस के महासचिव नामक सबसे बड़े पद को दिया गया, कांग्रेस के महासचिव बने। फिर 1938 में, 1938 में ये पहली बार कांग्रेस के अध्यक्ष चुने गए। तो इनका जीवन अगर देखा जाए शुरू से, बड़ी प्रतिभाशाली व्यक्ति बच्चे थे, पढ़ाई लिखाई भी बड़े उच्च कोटि की हुई और पढ़ाई लिखाई के बाद जब ये राजनीति में आए, देखिए 18 अगस्त, ये कौन सा टॉपिक है? हाँ, लिखा है कि 18 अगस्त 1945 को जापान, जापान जहां कंट्रोल करता था जिस एरिया को, उसका नाम है फार्मोसा, आजकल ताइवान में पड़ता है ये। एक विमान दुर्घटना में उनकी मृत्यु हो गई। नेताजी सुबाष चंद्र बोस की मौत के बाद, मौत के बाद अभी तक जो मतलब उस पर इन्वेस्टिगेशन हुआ है वो तो अपने आप में एक रहस्य ही है, मिस्ट्री है, क्योंकि आज तक कोई रिपोर्ट उस पर सही से प्रकाशित नहीं हुआ। रहस्य है। सुबाष चंद्र बोस को आजकल लोग गुमनामी बाबा के नाम से ज्यादा जानते हैं, है ना। कहते हैं गुमनामी बाबा अभी भी जिंदा है, घूम रहे हैं। हमको लगता है कि गुमनामी बाबा अगर जिंदा होते तो बाकी नेता जो इतने सुरक्षित महसूस ना करते। नहीं नहीं है तभी ये लोग सुरक्षित महसूस कर रहे हैं।
रविंद्रनाथ टैगोर ने पहले उन्हें नेताजी कहा, तभी से ये प्रचलन में आ गया शब्द और सारे लोग इनको नेताजी कहने लगे थे। जो बाद में उनकी पहचान बन गई। बोस को वर्ष 1923 में अखिल भारतीय युवा कांग्रेस का अध्यक्ष और साथ ही बंगाल राज्य का कांग्रेस का सचिव चुना गया था। क्रांतिकारी आंदोलनों से संबंधित होने के कारण वर्ष 1925 में बोस को मांडले कारागार में भेज दिया गया, जहां वह तपेदिक की बीमारी से ग्रसित हो गए। वर्ष 1930 के दशक के मध्य में बोस यूरोप की यात्रा किए। द इंडियन स्ट्रगल नाम की पुस्तक में बोस ने वर्ष 1920 से लेकर 1934 के दौरान होने वाले देश के सभी स्वतंत्रता आंदोलन को कवर किया। यानी इनकी प्रसिद्ध पुस्तक कौन सी है? The Indian struggle. Bose ने वर्ष 1938 में, जो हरिपुरा है, वहीं पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष निर्वाचित होने के बाद राष्ट्रीय योजना आयोग का गठन किया। यह नीति गांधीवादी विचारों के अनुकूल नहीं थी। यानी इस समय तक 1938 में विश्व युद्ध शुरू नहीं हुआ था, लेकिन ये जो लाइन है, इस लाइन को समझिए कि वर्ष 1938 में हरिपुरा में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में चुना जाना, और नीचे वाला लाइन कह रहा है कि यह नीति गांधीवादी विचारों के अनुकूल नहीं थी। मतलब क्या विचार थे इनके? इनका जो विचार था कि वो गांधी जी थोड़े से उदारवादी विचार के थे। इनका मानना था कि ये वक्त है कि हम अंग्रेजों से ये कहें कि आप हमें यथाशीघ्र स्वराज दीजिए, नहीं तो हम देश भर में हिंसा से, हिंसक से लेकर अहिंसक तक हर पैमाने पर हम आंदोलन चलाएं, चाहे उसका स्वरूप चाहे हिंसक हो या अहिंसक हो। देश भर में बहुत बड़े आंदोलन की बात ये कर रहे थे, जिससे गांधी जी बिल्कुल भी सहमत नहीं थे। और गांधी जी क्या जो सीनियर लीडर थे वो भी इनके विचार से सहमत नहीं थे। वैचारिक मतभेद तो इनका नेहरू जी से भी था, और सभी जो उदारवादी मानसिकता के नेता थे उनसे इनका मतभेद तो रहता ही था प्रारंभ से ही। 1939 में त्रिपुरी में अधिवेशन हुआ। उस अधिवेशन में लोग चाहते थे कि सुबाष चंद्र बोस अध्यक्ष बने, लेकिन सुबाष चंद्र बोस अध्यक्ष न बने। इसके लिए गांधी जी ने कहा कि हमारा उम्मीदवार, हमारे उम्मीदवार पट्टाभी सीतारमैया को बनाया जाए। लोगों ने कहा कि जब विवाद हो ही गया है तो वोट करा लेते हैं, लोकतांत्रिक तरीका अपनाते हैं, वोटिंग करा लेते हैं। और वोटिंग कराया गया। नतीजा ये हुआ कि सुबाष चंद्र बोस ने पट्टाभी सीतारमैया को लेकिन फिर से वैचारिक मतभेद। अब विश्व युद्ध शुरू हो गया है। अब विश्व युद्ध शुरू हो गया है, द्वितीय विश्व युद्ध। अब सुभाष चंद्र बोस चाहते हैं कि जो दुश्मन के दुश्मन देश हैं, उनसे मदद लेकर हम अंग्रेज़ों के खिलाफ इस समय आंदोलन करेंगे तो इस समय हमें जीतने की संभावना हमारी ज़्यादा होगी। यही समय है सही मायने में आंदोलन करने का। यही समय है कि दुश्मन के दुश्मन को दोस्त बनाने का, उनसे हाथ मिलाने का। लेकिन फिर से इनके बातों से कोई सहमत नहीं हुआ। तो इन्होंने भी कहा कि जब मानते ही नहीं हो हमारी बात तो कब तक तुम्हारे विचारों के बोझ तले हम दबते रहेंगे? ऐसा करो, तुम लोग अपना कांग्रेस चलाओ, हमारे अंदर इतनी क्षमता है कि हम आगे भी कुछ कर सकते हैं। और उन्होंने कांग्रेस के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया। इस्तीफा देने के बाद उनके जगह पे कार्यकारी अध्यक्ष बनाया गया किसको? राजेंद्र प्रसाद को। और उसके बाद उन्होंने फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की। किसकी स्थापना किया? फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किया, है ना? देखिए, बोस ने कांग्रेस के भीतर एक गुट ऑल इंडिया फॉरवर्ड ब्लॉक का गठन किया, जिसका उद्देश्य राजनीतिक वाम को मज़बूत करना था, है ना? अब यहाँ पर देखिए, ये दूसरा टॉपिक हो जाएगा ये की कार्रवाई। यहाँ तक समझ में आया कहानी? तो सुभाष चंद्र बोस का ये संक्षेप में जीवन रहा। आईएनए की स्थापना, आजाद हिंद फौज की स्थापना एक युगंतकारी घटना थी हमारे इतिहास में। कैप्टन मोहन सिंह जो इसके फाउंडर माने जाते हैं, उन्होंने इसकी स्थापना किया। हालाँकि आजाद हिंद फौज नामक जो ओरिजिनल संगठन है, ये मध्य एशिया में हुआ था। उसके बाद ये 1915 की कहानी है, लेकिन सही मायने में इसका गठन हुआ सिंगापुर में, जब कैप्टन मोहन सिंह ने इसका कार्यभार संभाला। कैप्टन मोहन सिंह उसी समय क्या हुआ, जब ये फॉरवर्ड ब्लॉक की सुभाष चंद्र बोस स्थापना किए थे, तब क्रांतिकारी गतिविधियों के कारण अंग्रेजों ने इनको कलकत्ता में ही नजरबंद कर दिया। तब किसकी मदद से भागे थे? इनका एक भाई था, उसकी मदद लेकर ये वहाँ से भाग निकले। फिर इधर मध्य एशिया होते हुए रसिया पहुँच गए। देखिए, अब ये बन जाएँगे सुभाष चंद्र बोस से जेम्स बॉन्ड डबल ओ सेवन। भारत से भागेंगे अफगानिस्तान के तरफ, वहाँ से पहुँच जाएँगे रसिया, रसिया से जर्मनी, और जर्मनी में जाके हिटलर से मिलेंगे। सोचिए, विश्व युद्ध का समय, अब विश्व युद्ध का सबसे खतरनाक आदमी जिसका नाम ही तानाशाह रख दिया गया, हिटलर कहने का मतलब क्या हुआ? उसके नाम का मतलब ही तानाशाह हो गया। वैसा आदमी जिसने लाखों लोगों को जलती भट्टी में जल जला दिया, वैसा आदमी जिसको दुनिया देख के डर जाती थी, उसके पास चले गए मिलने। और मुझे लगता है कि भारत के सिर्फ दो व्यक्ति जो हिटलर के सामने सर उठा के बात कर पाए, जिसमें से एक थे हॉकी के जादूगर मेजर ध्यानचंद और दूसरा सुभाष चंद्र बोस। हम मेजर ध्यानचंद जिनको भारत, भारत का या दुनिया का हॉकी का जादूगर कहा जाता है, और उन्होंने जब जर्मनी के खिलाफ, मा-, मालूम है ना कहानी, कैसे पहले जूता पहने थे तो खेल नहीं पा रहे थे, फिर जूता खोलने का परमिशन मिला, फिर बैक टू बैक सात गोल मारे, कहानी सब मालूम है। हाँ, उसके बाद हिटलर ने उनको ऑफर किया कि आओ तुमको, तुम तो अपने सेना में सूबेदार हो, हम तुमको कैप्टन बना देते हैं। सोचिए कि सामने से हिटलर ऑफर दे रहा हो और आप मुकर जाइए, कितना बड़ा कलेजा चाहिए इसके लिए, क्योंकि उसको तो एक सेकंड लगेगा, उसको कोई फर्क नहीं पड़ता है कि तुम इंडिया के हो कि पाकिस्तान के, कि जर्मनी के हो कि जापान के, वो लटका देगा इस मानसिकता का। लेकिन हिटलर ऐसा नहीं किया, हिटलर ने सम्मानित किया किसको? हाँ, दूसरे व्यक्ति सुभाष चंद्र बोस जर्मनी में गए और जर्मनी में जितने भी भारतीय बंधक थे, बंधक का मतलब जो ब्रिटिश सेना के तरफ से लड़ रहे थे, उसको जर्मनी वालों ने पकड़ रखा था और इनकी संख्या करीब बीस हजार की। हिटलर से परमिशन ले लिए कि उन्हीं उसको छोड़िए, हम उसकी एक सेना तैयार और अंग्रेजों के खिलाफ लड़ेंगे। सोचिए, दूसरे देश में जाके और जाके वहां पर क्या किए, अपनी सेना बना दी। फिर इटली जर्मनी घूमे और सभी जगह सेना का गठन किया। फिर वहां से ये पहुंचे जापान। कहां पहुंचे जर्मनी से? जापान। जापान में आजाद हिंद फौज का एक संगठन था, एक विंग था, एक दल था, जिसको नेतृत्व करने के लिए कैप्टन मोहन सिंह ने इनको मतलब तैयार किया। ये मान गए और वहीं पर पहली बार जापान में ही ये उससे जुड़े। किससे? आजाद हिंद फौज से। उसके बाद जब जुड़ गए तो फिर सुभाष चंद्र बोस आजाद हिंद फौज हो गए और आजाद हिंद फौज सुभाष चंद्र बोस हो गए।
वहाँ से सिंगापुर आए, फिर म्यांमार आए। इस एरिया में भी जितने भी ब्रिटिश सेना थी, ब्रिटिश भारतीय सेना, मतलब आदमी भारत का लड़ रहा है ब्रिटिश की तरफ से, किसके खिलाफ? जापान के खिलाफ। उधर में जर्मनी में काम करके आ गए हैं, इधर में क्या कर रहे हैं? जापान। जर्मनी और जापान ये दो देशों में अपनी सेना खड़ी कर। मैंने कल बताया था कि विश्व युद्ध में दो ग्रुप था, एक मित्र राष्ट्र का जो इंग्लैंड, फ्रांस, रसिया और अमेरिका जैसा देश शामिल है। दूसरा गुट है धुरी गुट, जिसमें इटली, जर्मनी, जापान जैसे देश शामिल हैं। तो ये जापान से मिल गए और जापानियों ने जो भारतीय लोगों को, जो भारतीय ब्रिटिश भारतीय सेना के आदमियों को बंधक बना रखा था, उसको जापान से छुड़वा लिए और जापान को तैयार कर लिए कि ये सेना हम बनाएँगे। और कहते हैं ना कि सही मायने में फिर से 21 अक्टूबर, कौन सा दिन था? 21 अक्टूबर 1943, 21 अक्टूबर 1943 को सुबाष चंद्र बोस ने क्या किया? आईएनए का गठन किया। सही मायने में। अब यहाँ से कहानी शुरू हुई। ना सिर्फ गठन किया बल्कि सरकार भी बना डाला। देखिए जरा भारत की भी स्थिति को समझिए, सरकार की स्थिति को समझेंगे हम, लेकिन जरा भारत की भी स्थिति को समझने का प्रयास कीजिए। भारत का मतलब है कि भारत में भारत छोड़ो आंदोलन चल रहा है, क्विट इंडिया मूवमेंट, और भारत के जितने भी शीर्ष नेता हैं वो गिरफ्तार हैं। जो सेकंड लाइन के नेता हैं, सेकंड लाइन लीडर्स, वो अंडरग्राउंड है। और आंदोलन को दबाने के लिए ब्रिटिश सरकार हिंसक तरीके अपना रही है, दमनकारी नीतियाँ चरम पर हैं। उधर सुबाष चंद्र बोस ने आजाद हिंद फौज के गठन के बाद क्या किया? आजाद हिंद सरकार बना डाला और आजाद हिंद सरकार बना डाला। इस सरकार में 16 सदस्यीय मंत्रिमंडल का भी विस्तार किया गया। इसके प्रधानमंत्री खुद ही थे, राष्ट्रपति भी खुद ही थे, वित्त विदेश मंत्री भी खुद थे और रक्षा मंत्री भी खुद थे। महिला विंग की स्थापना की गई। मतलब सुबाष चंद्र बोस के आईएनए में शामिल होने से पहले, ध्यान से सुनिए, बड़ा इंपॉर्टेंट है, सुबाष चंद्र बोस के आईएनए में शामिल होने से पहले आईएनए के चार विंग्स होते थे, चार संस्थाएँ होती थी, या चार समिति भी कह सकते हैं आप, है ना। ये जब आए तो इसको डेवलप करके सात और समितियों को जोड़े, जिसमें से कुछ समितियाँ बड़ी प्रसिद्ध हैं। एक का नाम गांधी जी, एक का नाम नेहरू जी, एक का नाम आजाद, इस टाइप के नाम रखे। एक महिला विंग्स भी बनाए, हाँ, लक्ष्मी के नेतृत्व में इन्होंने एक महिला विंग की स्थापना किया। और महिला विंग मतलब एक कहानी है कि पहले जो इस टाइप के संगठन बनते थे उसमें महिलाओं की भूमिका होती थी सिर्फ मेडिकल सेक्टर तक, हेल्थ के लिए। कोई घायल हो गया तो उसका इलाज करना है, खाना वाला डिपार्टमेंट देखना है। पहली महिला थी लक्ष्मी जो जाकर सुभाष जी से बोलती है कि हम भारतीय महिलाओं को क्या बताएँगे कि हम आजाद हिंद फौज में क्या कर रहे थे। सोचिए। और उस उन्होंने सुभाष जी को मना लिया कि हम भी आपके साथ लड़ेंगे। आप सोच रहे हैं कि 1942-43 का दौर, विश्व युद्ध का दौर, आजादी का कोई गारंटी नहीं, और महिलाओं का एक संगठन। आज भी बहुत सारे देश ऐसे हैं जहाँ सेना में महिलाओं को शामिल नहीं किया। भारत में अभी भी विवाद है, है कि नहीं? उस जमाने में सुबाष चंद्र बोस ने महिलाओं के सशक्तिकरण का नमूना पेश किया, द एम्पावरमेंट ऑफ वुमन, कि महिलाओं को भी साथ लेके चले। ये बात उनके तारीफ में कहा जाता है। खैर, सरकार का गठन हो गया, उसका जो राष्ट्रगान बनाया गया वो यही था जो आज है। हमारा राष्ट्रगान क्या है? जनगण मन। इसी को उस समय भी सुबाष चंद्र बोस ने राष्ट्रगान बनाया, तिरंगा झंडा फहराया, वही तिरंगा जो आज है। मतलब ना झंडा बदला ना झंडा गीत बदला, लेकिन जो सेना है उसके लिए एक अलग गीत बना था। मालूम कौन सा? कदम कदम बढ़ाए जा, खुशी के गीत गाए जा, ये जिंदगी है कौम की तू कौम पे लुटाए जा। गाना सुने? ये आजाद हिंद फौज का गाना है।
और सुबाष चंद्र बोस ने ऐतिहासिक भाषण देते हुए दिल्ली चलो का नारा दिया और यह भी कहा कि तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आजादी दूंगा, जय हिंद। ये सब उन्हीं के नारे हैं। किसके? सुबाष चंद्र बोस के। और सुबाष चंद्र बोस सेना को लेकर भारत की ओर प्रस्थान करने वाले थे, लेकिन तभी जापान ने भारत का सहयोग करते हुए, नेताजी का सहयोग करते हुए इनको दो द्वीप दे दिया, अंडमान और निकोबार। देखिए, यहां बना देते हैं, यहां पर अंडमान निकोबार द्वीप समूह है, है ना? तो इसको दो मान लेते हैं, अंडमान और निकोबार। अंडमान का नाम रखा गया शहीद, और शहीद ऐसे ही लिखते हैं ना, हाँ, और निकोबार का नाम रखा गया स्वराज। किसने रखा? नेताजी ने। नेताजी ने ही नाम रखा शहीद और स्वराज। अंडमान शहीद और स्वराज। शहीद किसको बोलते हैं? अंडमान। और स्वराज निकोबार को। याद रहेगा? तो ये अंडमान और निकोबार दो जो द्वीप समूह है, इनका नाम की दिया। और यहीं से स्पीच देते हुए 1944 में सुबाष चंद्र बोस ने अंडमान निकोबार से ही रेडियो पर प्रसारण, उनके भाषण में उन्होंने महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता बताया। राष्ट्रपिता मालूम है ना? गांधी जी को राष्ट्रपिता किसने कहा? सुबाष चंद्र बोस है। यही अंडमान निकोबार से उन्होंने कहा। यहां तक समझ में आया? फिर सेना को लेकर ये म्यांमार के तरफ से भारत में प्रवेश किए। एक वेब सीरीज आई है, उसको आप देख सकते हैं, अमेज़न या नेटफ्लिक्स पे है, the forgotten army. The forgotten army Subhash Chandra Bose की आजाद हिंद फौज पे बना हुआ है। हाँ, आजाद हिंद फौज पे बना हुआ। एक ऐसी आर्मी जिसके बारे में लोग भुला चुके हैं। अब जरा मैं आपको एक कहानी सुनाऊंगा और इसके महत्व को बताऊंगा कि इस आर्मी को भुलाना चाहिए या नहीं। देखिए, इनकी सेना प्रवेश करती है म्यांमार के तरफ से भारत में जापानियों के सहयोग से। इस समय तक जापान जर्मनी की स्थिति द्वितीय विश्व युद्ध में बहुत मजबूत थी। मित्र राष्ट्रों की हालत खराब थी, यानी इंग्लैंड वाला जो ग्रुप है इनकी हालत खराब थी। और मणिपुर, जो आजकल हिंसा चल रही है, मणिपुर, मिजोरम, इन क्षेत्रों में बहुत लंबे एरिया को, कई सौ किलोमीटर के एरिया को आजाद हिंद फौज ने आजाद करा दिया। मतलब इनका टारगेट था, देखिए इनका टारगेट कैसे था, यहां से प्रवेश करना है इस प्रकार से, इनको आजाद कराते हुए पहले अटैक करना है, यहां कौन सा है, बंगाल, है ना, और बंगाल से सीधा पहुंचना है कहां, ये इनका प्लान था, ठीक। लेकिन सेना जो है, सेना वो यहां तक पहुंची थी, तभी जानते ही वो विश्व युद्ध का अचानक से पासा पलट गया, अचानक से पासा पलट गया, क्योंकि जबरदस्ती बिना मतलब के जापान ने अमेरिका को परेशान करने के लिए उसके पर्ल हार्बर द्वीप पर अटैक किया। बदले में अमेरिका ने 6 दिसंबर और 9, 6 अगस्त और 9 अगस्त 1945 को हिरोशिमा और नागासाकी पर दो एटम बम मारा और उसका परिणाम क्या हुआ, जापान को सरेंडर करना। जैसे ही जापान ने सरेंडर किया, भारतीय सेना का बैकअप टूट गया और बैकअप टूटने का नतीजा हुआ कि सेना यहां से आगे बढ़ने के बजाय पीछे हटने लगी, तितर बितर होने लगा। और सुबाष चंद्रबोस को पता चल गया कि अब ये स्थिति हमारे अनुकूल नहीं है। फिर उसी समय सुबाषचंद्रबोस यहां से फिर जापान चले जाते हैं, है ना, और इस तरीके से आजाद हिंद फौज की कमर टूट जाती है। फिर सुबाषचंद्रबोस लौट के तो आते नहीं है, लेकिन कहानी यहां खत्म नहीं होती है। एक्चुअली में कहानी यहां से शुरू होती है, एक्चुअली कहानी यहां से प्रारंभ होती है। कैसे, तो देखिए, जापानियों के वापस जाने के बाद आजाद हिंद फौज का बैकअप टूट गया। नतीजा हुआ कि आजाद हिंद फौज को पीछे हटना पड़ा। जैसे ही पीछे हटे मतलब सरेंडर करना पड़ा। सरेंडर करना पड़ा मतलब ब्रिटिश ने धर दबोचा, इनको दबोच लिया। अब बहुत बड़ी सेना है, इतने सारी सेना को, अब उस समय नियम यह है कि आप जब सिपाही बनते हैं तो कुछ शपथ ग्रहण भी होता है आपका, कुछ कर्तव्य का शपथ ग्रहण होगा कि नहीं। उसमें कहा जाता है कि अगर आप अपने सिस्टम के खिलाफ आवाज उठाएँगे तो आपको मृत्युदंड दिया जाए। लेकिन इतने हजार लोगों को मृत्यु मृत्युदंड देंगे कैसे? क्योंकि सारे सिपाही किसके थे? ब्रिटिश के थे। ये सुबाष चंद्र बोस ने उन्हीं का आदमियों को उनके खिलाफ लड़ाया था। तब अंग्रेजों ने सोचा कि इतने सारे सिपाहियों को फांसी देना सही नहीं है, तो इनके हेड को पकड़ो। सुभाष चले गए तीन लोग थे आए, इसमें देखिए एक फोटो डाले होंगे, उसको रेड फोर्ट ट्रायल कहते हैं, उसके बारे में चर्चा हम करेंगे। नहीं डाला हुआ है तो फोटो जरा खोलिए ना, देखने में इनको अच्छा लगेगा। कैसे जाएगा इसमें खुल जाएगा? नहीं खुलेगा। अच्छा नेट चलता है ना? रेड फोर्ट ट्रायल इमेज खोलेंगे और इस तस्वीर को देखेंगे। दिख रहा है शाहनवाज, ढिल्लन और सहगल। इसको ऐसे मत समझिए, इसको ऐसे समझिए।
ये शाहनवाज ढिल्लन और सहगल नहीं हैं, ये हिंदू हैं, ये सिख हैं, और ये सॉरी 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 ये ये कैसे होगा? ऐसे देखो, ये दिख रहा है, ऐसा कलर कैसे हो गया? लाल कहाँ से आएगा? अच्छा ब्रश, हाँ ठीक, मुसलमान, सिख और देखिए अंग्रेजों को आप इतने हल्के मत लीजिए, वो अभी भी नहीं सोच रहे हैं कि हम इसका क्या कर रहे हैं, वो अभी भी अपने फूट डालो और राज करो की नीति का उदाहरण पेश कर रहे हैं। रस्सी जल गई है लेकिन ऐठन अभी नहीं गया है, है ना? आपको अंदाजा भी नहीं है कि ये रेड फोर्ट ट्रायल केस कितना बड़ा केस बना, इतना बड़ा केस बना कि ये जो तीन लोग दिखाई दे रहे हैं आपको बोर्ड पर, इन तीन लोगों को, इन तीन लोगों को पूरे भारत में शहीद, सॉरी क्या बोलते हैं, जो टॉप क्लास के लीडर हैं, स्वतंत्रता सेनानी, उनकी श्रेणी में रखा गया उस समय। फिर कैप्टन सहगल जो थे, इनके बारे में ये कहा गया कि इसको कह रही है कांग्रेस कि हम इनका केस लड़ेंगे। सिख को कह रहा है अकाली दल, हम इनका केस लड़ेंगे। और ये चूंकि मुसलमान है तो इनको कह रही है हम इनका केस लड़ेंगे, ठीक। लेकिन जब इन तीनों का विचार पूछा गया तो इन्होंने कहा कि ये संस्था कांग्रेस से अलग नहीं है, इसीलिए कांग्रेस ने जो डिफेंस टीम तैयार किया है हमारे केस लड़ने के लिए, हमारे केस तो कांग्रेस ही लड़ेगी। नो एक सुर में बोले, नतीजा इन दोनों का पत्ता कट हो गया। यानी इन तीनों का केस अब लड़ेगी कौन?
इंडियन नेशनल कांग्रेस। इनके केस में एक बहुत फ़ेमस नाम आता है, जिनका नाम है तेज बहादुर सप्रू। इनके केस के सबसे फ़ेमस कैरेक्टर का नाम है तेज बहादुर सप्रू। यही इनके मेन वैसे तो बहुत सारे, जितने भी देश के बड़े लॉयर थे, हाँ बता रहे हैं, बता रहे हैं, जितने भी देश के बड़े लॉयर थे including Subhash sorry including Jawaharlal Nehru, सबने इस केस को लड़ने के लिए तैयार हो गए। ठीक? लाल किला पर मुकदमा चल रहा था। तेज बहादुर सप्रू की स्वास्थ्य हो गई खराब, स्वास्थ्य खराब हो गया। नतीजा कि इनके जगह पे जो दूसरे वकील आए जिनका नाम था भूला भाई देसाई, भूला भाई देसाई, ये आए केस लड़ने के लिए। कहा जाता है, ये लोग कहानी सुनाते हैं उस जमाने के, कि भूला भाई देसाई पहले तो कई हफ़्ते तक अपने कमरे में बंद रहे। उन्होंने बड़ी सूक्ष्मता से, गहराई से पहले इंडियन नेशनल आर्मी को स्टडी किया, तब जाके वो केस लड़ने के लिए तैयार हुए। भूला भाई देसाई ने जब अदालत में अपनी दलीलें पेश की इस, इन तीन लोगों के समर्थन में, क्योंकि ब्रिटिश भारतीय, ब्रिटिश सेना का या ब्रिटिश सरकार का यह मानना था कि ये तीनों देशद्रोही हैं, ये तीनों ने अपनी ही सेना के खिलाफ काम किया है, इसीलिए इन तीनों को क्या मिलनी चाहिए? फांसी मिलनी चाहिए। और मैं आपको बताऊँ, एक तरफ़ तो इनका ट्रायल चल रहा था, दूसरी तरफ़ देश में पता क्या हो रहा था? देश जल रहा था। देश भर में इनके खिलाफ, किसके खिलाफ? ब्रिटिश के खिलाफ एक ऐसा माहौल तैयार हो गया, जगह जगह दंगे होने लगे, जगह जगह आंदोलन होने लगे, युवा, बुज़ुर्ग, किसान, मजदूर, सब लोग उठ खड़ा हुआ। किसके समर्थन में? इन तीन लोगों के समर्थन में, जिसका फोटो तस्वीर आप देख रहे हैं, शहनवाज, ढिल्लन और सहगल, इन तीन लोगों के समर्थन में। नतीजा हुआ कि भूला भाई देसाई जब अदालत में केस लड़ने के लिए गए तो उन्होंने दलील दिया, उन्होंने दलील दिया कि देखिए, अंग्रेज़ों के एक बहुत बड़े फिलोसफर थे, उनकी ही बातों को कोट करते हुए उन्होंने कहा कि कोई भी व्यक्ति जो गुलाम होता है उसको बगावत करने का अधिकार होता है।
दास्तां से मुक्त होने का अधिकार होता है। अगर उनसे यह अधिकार छीन लिया जाए तो इसका अर्थ तो यही होगा ना कि एक बार जो गुलाम बन गया वो हमेशा गुलाम ही रहेगा। ध्यान से सुनिएगा, सेम दलील दिया था भूला भाई देसाई ने, किसको? ब्रिटिश जज, न्यायपालिका के समक्ष, कि आपके ही फिलोसफर लोग कहते हैं और पहले भी इस आधार पर ट्रायल चला है कि मान लीजिए कि इन तीन लोगों ने ब्रिटिश हुकूमत के खिलाफ बगावत किया है, तो ये लोग कौन हैं? ये लोग ब्रिटिश ब्रिटिश सरकार के गुलाम हैं और ये अगर अपनी सिस्टम के खिलाफ आवाज बुलंद नहीं करेंगे, अपनी गुलामी की दास्तां को तोड़ने का प्रयास नहीं करेंगे, या इनसे ये अधिकार छीन लेते हैं हम, तो इसका तो सीधा मतलब है कि एक बार गुलाम बन गए तो बने रहो, यही मतलब होता है ना। इसलिए इसलिए यहां पर यह समझने वाली बात है कि भूला भाई देसाई ने जो दलील दिया उस दलील से आईएनए और भारत की जीत हुई, जीत हो गई। लेकिन लेकिन सेना का अपना एक कानून होता है, होता है ना, जो पुलिस और न्यायपालिका से अलग होता है। यहां तो आपने न्यायपालिका से उसको बचा लिया तीनों को, लेकिन सेना के कानून से कैसे बचाएंगे? उसमें तो आप हस्तक्षेप भी नहीं कर सकते। जैसे आज के डेट में भारतीय सेना है, तो भारतीय सेना का कोई सिपाही अगर कुछ गलती करता है तो उसमें हम तुम कुछ कर सकते हैं, ये तो उसकी अपनी निजी मामला है और उस पर कोर्ट मार्शल चलता है, वो सेना ही चलाती है। उसी तरीके से उस जमाने में भी कोर्ट मार्शल का प्रावधान था और ब्रिटिश सरकार बिल्कुल तैयार बैठी थी इन पर कोर्ट मार्शल चलाने के लिए। न्यायपालिका का हस्तक्षेप नहीं हो सकता ना सेना में, न्यायपालिका हस्तक्षेप नहीं कर सकती उसमें। हर चीज की अपनी सीमाएं हैं ना। अभी जैसे कि मान लो कि मैं Abhishek Thakur, मैं भारतीय सेना का सिपाही हूं, है ना, मैं सरकार के खिलाफ या सेना के खिलाफ कोई काम करता हूं तो मैं दोषी पाया गया, तो हमारा केस कोर्ट में बाद में चलेगा, पहले होगा कोर्ट मार्शल।
बात को समझो, उसमें जो भी सजा दी जाएगी सेना के द्वारा, उस पर कोर्ट में भी तुम चैलेंज नहीं कर सकते। समझ गए? तो सेना का अपना एक जजमेंट सिस्टम है, जुडिशरी सिस्टम है, जिसमें हमारी जो कॉमन न्यायपालिका है ये उसमें इंटरफेयर नहीं कर सकती, है ना। केस लड़ने का मतलब है कि दो कारण से, एक कि ब्रिटिश सरकार का हस्तक्षेप खत्म हो गया, दूसरा भारतीयों के नजर में पहले तो फांसी से बचा लिए ना हम इनको, सीधा क्या नियम था, फांसी, मृत्युदंड, तो फांसी से बचा लिए। और दूसरा पूरे भारत को इस केस ने झकझोर दिया। मतलब उस जमाने के लोग जो अपनी पुस्तकों का पुस्तकें लिखे हैं, उन्होंने लिखा है कि इतना ज्यादा गैदरिंग, इतना ज्यादा बहस भारत छोड़ो आंदोलन को लेकर भी नहीं हुआ था जितना कि इस केस को लेकर हुआ था। हर आदमी अपने आप को इस केस से जुड़ा हुआ महसूस कर रहा था। याद कीजिए ना, एक ही न थे मंगल पांडे, एक केस आपका पूरा देश बिगाड़ सकता है। मंगल पांडे तो एक ही थे, और मंगल पांडे कोई पहले व्यक्ति तो थे नहीं जिनको अंग्रेज फांसी दिए थे, लेकिन उसके बाद भी देश भर में किस प्रकार की क्रांति हो गई, देखा था आपने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में। उसी तरीके से ये केस ने पूरे देश को जगा दिया। लेकिन एक बहुत बड़ी चीज हो गई उस समय कि उस समय के जो वायसराय थे उन्होंने कोर्ट मार्शल होने से भी बचा लिया, इनको माफ कर दिया। यानी ब्रिटिश सरकार ने कोर्ट मार्शल इस केस जीतने के बाद इनको माफ कर दिया, ये देखते हुए कि माहौल ठीक नहीं है, हो सकता है कि फिर से दंगे हो जाएं। और उस समय ब्रिटिश सरकार उस स्थिति में नहीं थी कि वो फिर से दंगों को दबाने में लग जाए, क्योंकि विश्व युद्ध समाप्त हुआ था और इंग्लैंड की आर्थिक स्थिति बहुत खराब थी। तो वो बिल्कुल नहीं चाहते थे कि भारत में कोई भी दंगा वाली स्थिति हो, इसीलिए उन्होंने क्या किया, इनको कोर्ट मार्शल से बरी कर दिया। कहानी समझ में आया? अब देखिए, इतिहासकार कहते हैं, इतिहासकार कहते हैं कि ये जो ट्रायल था और आईएनए ने जो कार्यक्रम किए उसके वजह से अंग्रेजों को ये समझ में आ गया अब ज्यादा दिन हम यहां नहीं रुक सकते, क्योंकि अब हर व्यक्ति अपने आप को आंदोलनकारी और क्रांतिकारी समझ रहा है, इसलिए यथाशीघ्र हमको भारत छोड़कर चले जाना चाहिए। अंतर्राष्ट्रीय प्रेशर पड़ने लगा और इसी के दबाव में कैबिनेट मिशन को भारत भेजा गया 1945 में, जिसने स्वतंत्रता की बात कही और हमको आगे चल के 1947 में स्वतंत्रता मिली। तो ये केस इतना इंपॉर्टेंट है, है ना। अखबार का नाम देख लीजिए किसमें छपा हुआ है। हाँ, और हेडिंग देखिए, INA trial opens in Red Fort, इसीलिए इसे रेड फोर्ट ट्रायल के नाम से जाना जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट है। तीन नाम याद रखिएगा, शहनवाज, ढिल्लन और सहगल। इतना याद रखेंगे तो काम हो जाएगा, है ना। चलिए अब हम लोग, आ, हम लोग वापस से उसी पे चलते हैं। वो स्लाइड कैसे खुलेगा? अच्छा, हम्म, देखिए यहाँ, हाँ यहां से देखिए आईएनए की कार्रवाई, इसको ध्यान से देखिए। कह रहा है कि कुछ ही महीनों में आईएनए के पास गांधी, आजाद और नेहरू के नाम पर तीन लड़ाकू ब्रिगेड बन गई। जल्द ही अन्य ब्रिगेडों का गठन किया गया, अर्थात सुभाष ब्रिगेड और रानी झांसी ब्रिगेड, एक विशेष महिला बल।
ये हम लोग पढ़ रहे हैं क्या? कि हम लोग पढ़ रहे हैं कि आईएनए जो बना उसके विभिन्न कार्यक्रम क्या रहे, इसके फैक्चुअल पॉइंट्स को। इसमें देखिए, प्रवासी भारतीयों ने सेना के लिए धन और सामग्री के रूप में भारी योगदान दिया। किसने दिया था? ध्यान से देखिए, एनआरआईओ ने, एनआरआई लोगों ने, सुबाष चंद्रबोस ने आह्वान भी किया था कि पूर्वोत्तर या पूर्वी जो देश हैं उन देशों में जितने भी भारतीय लोग हैं वो सेना में शामिल हों और अपना धन भी दें ताकि वित्त हमारा मजबूत रहे, ताकि हम युद्ध लड़ सकें। ठीक, प्रवासी भारतीयों ने सेना के धन और सामग्री भारी योगदान दिया था। 21 अक्टूबर 1943 को सुबाष चंद्रबोस ने एच सी चटर्जी वित्त विभाग थे, इनके पास था, एम ए अय्यर प्रसारण मंत्री थे, लक्ष्मी स्वामीनाथन महिला विभाग के हेड थी, वही लक्ष्मी आदि के साथ सिंगापुर में स्वतंत्र भारत के लिए अंतरिम सरकार का गठन किया। ये दिन याद रखिएगा, कौन सा दिन? हाँ, 21 अक्टूबर का दिन। क्यों? 2018 में इसके 75वें वर्षगांठ पर भी सुबाष चंद्रबोस के आईएनए के 75वें वर्षगांठ पर क्या हुआ था? मोदी जी ने लाल किला से तिरंगा फहराया था। किस दिन? 21 अक्टूबर के दिन। ठीक, चलिए, अंतरिम सरकार का गठन। फिर इस अंतरिम सरकार ने ब्रिटेन और संयुक्त राज्य अमेरिका पर युद्ध की घोषणा की। किससे लड़ रहे हैं? अमेरिका और ब्रिटेन से। और धुरी शक्तियों के द्वारा इसे मान्यता दी गई। 9 देश थे जिसने किसको मान्यता दिया था? आजाद हिंद सरकार को। कितने देशों ने मान्यता दिया था? 9 देशों ने। भूला भाई देसाई ने इसके बारे में ट्रायल में भी बताया था। रंगरूटों को प्रशिक्षित किया गया, आईएनए के लिए धन एकत्रित किया गया। प्रसिद्ध नारा तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा मलाया में दिया गया था। कहां पर? हाँ, मलाया कहां है? मालदीव में है, है ना। जनवरी 1944 में आईएनए मुख्यालय को रंगून बर्मा में स्थानांतरित कर दिया गया था और सेना के रंगरूटों को चलो दिल्ली के युद्ध घोष के साथ वहां से मार्च करना था। वही दिल्ली चलो या चलो दिल्ली, है ना। 6 जुलाई 1944 को सुबाष चंद्रबोस ने आजाद रेडियो के में से महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता कहकर संबोधित किया। गांधी को राष्ट्रपिता कहने वाले पहले व्यक्ति थे। उन्होंने भारत का आखिरी आजादी की लड़ाई के लिए गांधी जी का आशीर्वाद भी मांगा था। ये बहुत इंपॉर्टेंट था। कुछ लोगों को मानना था कि गांधी और सुभाष में बनती ही नहीं है, लेकिन देखिए गुरुजी से अभी भी आशीर्वाद ले रहे हैं। देखिए गांधी के बिना हर व्यक्ति अधूरा है, है ना? और वैचारिक मतभेद का होना तो ये नेचुरल है, मनभेद नहीं होना चाहिए। इसके अलावा आजाद हिंद फौज ने बर्मा सीमा पार किया और 18 मार्च 1944 को भारतीय धरती पर खड़ी हुई। आईएनए इकाइयां बाद में कोहिमा और इम्फाल तक आगे बढ़ गई थी, है ना? कोहिमा कहाँ है और इम्फाल, है ना? हाँ। भारत की धरती पर तिरंगे की मेजबानी की गई। हालांकि आईएनए के दो कारणों से इम्फाल पर कब्जा करने में विफल रही। पहला, जापानी आईएनए को आवश्यक सामग्री और हवाई कवर की आपूर्ति करने में विफल रहे, है ना? मानसून ने उन्हें आगे बढ़ने से रोक दिया। बहुत बारिश हुई थी उस समय, और जानते ही हैं मणिपुर और मेघालय में तो बारिश क्या, हाँ। इस बीच अंग्रेज अपनी सेना से को फिर से संगठित करने और जवाबी हमले करने में सक्षम हुए। आईएनए वीरतापूर्वक लड़ाई लड़ी, लेकिन युद्ध का रुख बदल रहा था। कौन सा युद्ध? द्वितीय विश्व युद्ध। इसके बाद लगातार जापानी वापसी जापानी वापसी ने आईएनए द्वारा देश को आजाद करने को किसी की उम्मीद को खत्म कर दिया। वापसी 1945 के मध्य तक जारी रही। 15 अगस्त 1945 को द्वितीय विश्व युद्ध में जापान का आत्मसमर्पण हुआ और इसके साथ ही आईएनए कथित तौर पर नहीं, यहाँ कथित तौर पर 18 अगस्त 1945 को ताइपे, ताइवान में एक हवाई दुर्घटना में सुबाष चंद्र बोस का रहस्यमय तरीके से मृत्यु हो गया। देखिए ये डेट देखिए, 15 अगस्त को 15 अगस्त को क्या हो रहा है? जापान सरेंडर कर रहा है और तीन दिन बाद कुछ समझ में आ रहा है? इसीलिए विवाद होता है। कभी तुमको फुर्सत से अलग से बताएंगे कि विवाद और किस कारणों से होता है। क्यों कहा जाता है कि सुबाष चंद्र बोस को मारने में कुछ अपने लोगों का भी हाथ था, है ना? खैर, कथित तौर पर हाँ, लेकिन जब युद्ध के बाद आईएनए युद्धबंदियों को कोर्ट में मार्शल करने के लिए भारत वापस लाया गया तो उनके बचाव में एक शक्तिशाली आंदोलन उभरा, जिसके बारे में हम बता रहे थे अभी आपको, है ना? शक्तिशाली आंदोलन उभरा। अच्छा, इतना ही है, ठीक। तो कहानी समझ में आया? ये पीडीएफ तुमको मिल जाएगा। तो आईएनए जो संगठन है, इस संगठन के बारे में कहा जाता है कि इस संगठन ने भारत की आजादी के लिए जो राष्ट्रवाद की भावना होनी चाहिए उसको जगा दिया था। दूसरी तरफ हमारा भारत छोड़ो आंदोलन ने भी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाया। तो कुल मिलाकर अब वो परिस्थिति बन गई कि हम अंग्रेजों को इस यह बताने में सफल हो गए कि अब वो समय दूर नहीं है। हम अब कह सकते हैं कि गईल माघ अब उनतीस बाकी, प्रसिद्ध कहावत है, गईल माघ अब उनतीस बाकी। माघ मतलब फरवरी का महीना उनतीस का होता है, उसके बाद क्या आएगा? माघ मतलब जनवरी। का है? ए, तुमसे पूछ रहे हैं, हैं? तबीयत ठीक नहीं लग रहा है तुम्हारा, हैं? लड़कियों को कोई भी तकलीफ होता है तो एक ही बहाना बनाती है, तबीयत ठीक नहीं। ठीक है, हैं? ऐसा होता है? आईएनए समझ में आया? परिस्थितियां समझ में आई? तो अगर इसका मूल्यांकन करना हो तो किस आधार पर करोगे? क्या आईएनए ने भारत में या भारत को सफलता दिलाने में भूमिका निभाया था? हाँ या ना? हाँ। क्या भारत में आईएनए ने राष्ट्रवाद को जगाया था? जगाया था। क्या आईएनए ने अंग्रेजों पर दबाव डाला था कि आप भारत को आजाद कर दीजिए? इसमें भी सफल रहा था। मतलब आप आश्चर्य कीजिए कि जो काम हम भारत में रह के नहीं कर पाए, विदेशी धरती पर एक व्यक्ति ने कर दिखाया। नहीं, गांधी जी को ये डर था कि जापान हमको कब्जा कर लेगा, कि हम एक तरफ अंग्रेजों से लड़ाई की, लड़ाई कर रहे हैं कि आप हमको स्वतंत्र कर दीजिए, अब पता चला कि एक से छूटे और दूसरे के चंगुल में फंस गए। ये डर था गांधी जी को। दूसरा, सुबाष चंद्रबोस का अलग विचार था। सुबाषचंद्रबोस जानते थे कि जापान साम्राज्यवादी नीतियों से नहीं चलता। अगर जापान साम्राज्यवादी नीति से चला होता ना तो वो सबसे खतरनाक देश है, जिसने रसिया और चाइना को भी नहीं छोड़ा। जापान ने जब चाइना चाइना को भी गुलाम बनाया था, मालूम है? तो आप समझ लीजिए कि उस समय 1945 में जापान के पास भारत को कब्जा करने का कोई विशेष कारण नहीं था, इसलिए। लेकिन गांधी जी को कहीं ना कहीं एक डर था कि कहीं हम एक चंगुल से निकल के दूसरे के चंगुल में न फंस जाएं, इसलिए वो चाहते थे। लेकिन सुभाष जी का मानना था कि भाई हम देश को तो पहले आजाद कराने का सोचें, जापानी अगर इसमें मदद कर भी रहे हैं तो क्या दिक्कत है।
और जो सुबाष चंद्रबोस का प्लान था ना, जितनी बड़ी सेना इन्होंने खड़ी कर दिया था, सही से अगर सपोर्ट थोड़ा सा, मतलब कुछ दिन, मात्र दो चार महीने और सपोर्ट मिल गया होता तो ये दिल्ली तक तो पहुँच जाते। और उसके बाद इतनी ताकत हो जाती है हमारे पास कि हम लोग जापानियों को भी देख लेते एक बार दिल्ली पहुँचने के बाद। क्यों? क्योंकि सेना तो हमारे पास भी होती ना फिर। और भारत, जापान का भारत भारत की तरफ आना इतना आसान रास्ता नहीं है। जापान कोई पड़ोसी देश नहीं है हमारा, समझ रहे हैं? तो ये सारी चीजें रही, यहाँ तक समझ में आया? और कोई प्रश्न है? हैं? क्या बता दें? जीवन का रहस्य बता दें, वो अनऑफिशियली बताएँगे। हाँ, हाँ, अच्छा ठीक, तो यहाँ तक रहने दिया जाए। चलिए इसको एंड कर दीजिए।